मैं ये नहीं चाहूँगा कि आप लोग अपना हार्ड अर्न मनी किसी एक रॉन्ग डिसीजन में डाल दो और फिर बाद में आप पछताओ कि नहीं मैं ये बाइक लेता तो सही रहता। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है और इस वीडियो में मैं ट्राई करूँगा अपना बेस्ट चीज़ आपको बताने के लिए। नमस्ते दोस्तों and welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Duke 390 और adventure 390, दोनों में से कौन सा बाइक चूज़ किया जाए और कौन सा आपके लिए सही रहेगा। ऑनेस्टली मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने Duke 390 चलाया है, आरसी 390 चलाया है, लेकिन अभी तक मुझे adventure 390 चलाने का कोई भी चांस नहीं मिला। लेकिन फिर भी मैं आपको अपना बेस्ट ओपिनियन देने का ट्राई करूँगा। एज ऑफ मैंने जितना अभी तक रिव्यूज़ देखे हैं, जितने मैंने ओनरशिप के रिव्यूज़ देखे हैं, दोनों बाइक का प्राइस ऑलमोस्ट सेम है। अगर आप B S six Duke three ninety और B S six Adventure three ninety लेने जाओ तो दोनों का प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आने वाला है। एंड इसीलिए ये डिसीजन बहुत हार्ड है कि आपको Duke 390 लेना है या फिर adventure 390 लेना है। और इसके अलावा आपने ये वीडियो देखने से पहले बहुत सारे रिव्यूज़ देखे होंगे, बहुत सारे इसके ड्रैग रेसेस देखे होंगे कि कौन सा बेस्ट है। अगर आप भी इस चीज़ से कंफ्यूज हो तो टेंशन मत लेना, मैं अपने तरीके से आपको सबसे बेस्ट गाइड करने का कोशिश करूंगा जिससे आप राइट डिसीजन ले पाओ। तो पहले हम लोग देख लेते हैं adventure 390। तो adventure 390 ऑफ कोर्स बहुत अच्छा बाइक है जिसके अंदर सारे के सारे फीचर्स दिए हुए हैं, इवन Duke 390 से ज़्यादा अच्छे फीचर्स दिए हुए हैं। और फिर इसके अलावा इसके अंदर फ्यूल टैंक भी आपको थोड़ा सा बड़ा मिलेगा। अभी सेम जगह पर हम लोग Duke 390 का बात करते हैं तो Duke 390 adventure 390 से थोड़ा लाइटर है और उसीलिए उसका पिकअप थोड़ा आपको ज़्यादा लगेगा कंपेयर टू adventure 390। दोनों का इंजन और बाकी सब चीज़ें सेम है। adventure 390 अपने आप में ही एक बेस्ट डील है जिसके अंदर आपको सारे फीचर्स देखने मिल जाएंगे। और उसके अलावा ये इंडियन रोड के लिए सबसे बेस्ट बाइक है जिसको आप बोल सकते हो ADV। Duke 390 adventure 390 से लाइटर है तो आपको उसको सिटी में चलाने के लिए मज़ा आएगा। इवन उसका वजन कम होने की वजह से आपको उसका पिकअप थोड़ा ज़्यादा लगेगा। इवन दोनों का इंजन ऑलमोस्ट सेम है। इसके अलावा इसका सीट हाइट थोड़ा कम है तो आप इसमें इजीली बैठ सकते हो, दोनों पैर नीचे टिका सकते हो कंफर्टेबली बैठ के। अगर आपका सीट हाइट कम है तो आप Duke 390 को चला सकते हो। इसमें एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज ये है कि हाई विंड में जब या फिर हाई स्पीड में आप जब चलाओगे तो विंड ब्लास्ट आपको ज़्यादा लगेगा, जिसके लिए adventure 390 में ऑलरेडी ही पहले से ही विंड स्क्रीन विंडशील्ड दिया हुआ है। अकॉर्डिंग टू my knowledge अगर आप ऐसा बाइक देख रहे हो जिससे आप टूरिंग कर सको और उसको हिमालय, लद्दाख या कहीं और पे भी लेके जाओ तो आपके लिए adventure 390 एक बेस्ट डील रहेगा। क्यों? क्योंकि उसमें सारी चीज़ें हैं, प्लस उसका जो सीट हाइट और एवरीथिंग सब चीज़ उसमें पहले से ही लगाया हुआ है जो कि आप उसको टूरिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। अब सिटी में कभी कभार के लिए लाइक ठीक है एक, एक दो बार के लिए, लेकिन सिटी में अगर आप ज़्यादा चाहते हो चलाना या फिर आप ऐसा बाइक चाहते हो जो आप डेली कम्यूटिंग करो, इसके अलावा कभी आप अगर उसको टूरिंग पे लेके जाओ लाइक महीने में या दो महीने में एक बार, तो आपके लिए Duke 390 एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो ये बेस्ट चीज़ है, आप इस तरीके से अपना डिसीजन ले सकते हो। अगेन मैं आपको एक और चीज़ बोलना चाहूँगा कि ये डिसीजन लेने से पहले आप प्रॉपरली शोरूम में जाना, दोनों बाइक्स पे बैठ के देखना, आप देखना कि आप कौन से बाइक में ज़्यादा कंफर्टेबल हो और फिर उसके बाद चूज़ करना। ऑफकोर्स एडवेंचर 390 में आपको थोड़े से पैसा ज़्यादा देने के बाद बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो ऑफकोर्स अगर मेरे हिसाब से मुझे ऑप्शन दिया जाए तो मैं एडवेंचर 390 के लिए जाऊँगा, ना कि Duke 390 के लिए। So that's it from my side. अगर आपको क्या लगता है आप अपना सजेशन नीचे कमेंट करके दे सकते हो। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ do like it, नए हो तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much. Stay safe and be safe.